तो हमारा फ्लेट प्लेट कलेक्टर से उस पर किन किन चीजों का असर होगा सबसे पहले हम उसका कंस्रक्शन देख लेते हैं तो यह एक फ्लेट प्लेट कलेक्टर है सबसे पहले तो यहाँ पर एक ट्रांस्परेंट ग्लास कवर होगा वो एक से ज़ादा हो सकते हैं एक या दो उनसे ज़ादा भी हो सकते हैं लेकिन आगे उसके देखते हैं कि यह एक या दो रखने का एक रिजन होता है Now the sunlight, going sun rays आएंगे वो यहाँ पर impact करेंगे, तो यहाँ पर glass cover है, तो उसकी transmissivity काफ़े जाधा होगी, जिसकी वज़े से वो यहाँ जान होकर नीचे तक आ जा सकते हैं, तो यह भी दूसरा भी एक glass cover ही है, आगे हम देखते हैं कि यहाँ पर यह लाइन दिखाई दे रही है, वो एक absorber plate है जो एक black color से बना हुआ होगा जिसकी absorptivity होगी काफी जादा होगी यहाँ पर जो circle दिखाई दे रहे हैं सारी जगव पर यह सारे circle एक fluid pipe है जहां उन में से water का flow हो रहा होगा जो solar rays की heat है उसे consume करकर उसका हम पानी को गरम करने की application में use कर सकते हैं तो basically जो absorber plate है वहाँ जो उसने heat को consume किया होगा वो अपनी conduction के तुरू उस fluid को या water को heat pass कर देगा उसको conduction कर देगा heat transfer कर देगा और उसके बाद अगर देखे कि कई सारे जो various parameters है इसके हिसाब से तो पहले यह तो एक insulation है जिससे heat loss बहार atmosphere में ना हो पाए इसके लिए यह सारा insulation है wall insulation and यहाँ पर insulation है सारा insulator नाव पहला हम देखते है कि selective surface तो यह जो जो यह नीचे एक black plate की बारे में हम बात करते हैं यहाँ उसकी बात अभी है selective surface यानि कि absorber plate के लिए तो high value of absorptivity जितने भी sun rays जुहां तक पहुँच पाएंगे उसकी सारी heat को consume करना है इसे store करना है तो इसके लिए जो वो black plate होगी उसकी absorptivity काफी जादा होनी चाहिए low value of immisivity तो उसके पास जो immisivity होगी वो काफी कम होनी चाहिए जिसकी कारण जो heat उसने consume किये वो बार निकल होगी तो वो energy को store कर पाएगा उसे रख पाएगा effective way to reduce the thermal losses तो हमें काफी सारे heat insulator का use करना है जिससे जो heat है उसका flow या loss ना होने पाए ना तो copper oxide nickel blade and by chrome का generally use होता है इस absorber plate के लिए तो आगे दूसरा एक देखते है कि number of covers जो अभी हमने सबसे पहले बात की थी कि यहाँ पर जो यह number of cover है glass cover transmissivity के लिए कि जहां से सारे जो sun rays है वहां से पास हो सके तो high तो उसमें क्या होजाए कि transmissivity as much as the solar energy transmissivity उसकी काफी ज़्यादा होनी चाहिए और minimize the heat loss from the absorber plate और जो absorber plate तक sun rays पहुंच जाए उसे जो sun rays अंदर आ गए उसे बाहर ना निकलने पाए इस तरह से उसका emissivity काफी कम होनी चाहिए और increase the cover जितने भी हम increase करते जाएंगे glass cover तो उसके साथ ही जो transmissivity है वो कम होती जाए अगर realistic way में देखे तो उसकी कोई ने कोई तो transmissivity के कारण वो sun rays सो अंदर आ जाएगे लेकिन absorptivity होगी जो heat को consume कर लेगी तो जितने भी glass cover हम जादा करते जाएंगे पेला होगा वो कुछ absorb करेगा heat फिर दूसरा होगा वो भी कुछ करेगा उसके कारण जो हमारे heat loss होती जाएगी और जो last में absorber plate तक पहुंच है heat वो काफी कम होती जाएगी तो 2 होगा तो काफी अच्छा रहेगा या 2 से जादा अगर plate रखने जाएगे तो जो heat loss से वो काफी कम होती जाए heat loss यहाँ पर क्या होगा कि यह सारी जो plate हमने glass रखे वो absorb करते जाएगी इसके कारण heat absorber plate तक काफी कम पहुंचेगी तो यहाँ पर heat कम पहुंचने के कारण उसकी absorptivity तो जादा होगी लेकिन जो heat होगी वो काफी कम consume होगी now the maximum efficiency obtained with one or two more cover यह एक या दो cover से ही maximum efficiency को ला जा सकता है now the collector tilt तो collector tilt यह तो मैंने रखा है यह disc type plate collector है तो मैं तो सिर्फ collector tilt के बारे में ही यहाँ पर समझाना चाहता हूँ कि sun rays है अगर यह सारी हमारा instrument है तो यहाँ पर एक absorber होगा तो sun rays की direction में ही absorber plate होनी चाहिए जिससे जो sun rays उसमें जो heat है उसका जादा consumption हो पाए now the normally is fixed in one position लेकिन यहाँ पर हमें flat plate collector की बात कर रहे तो यह generally एक position में ही fixed होगी तो which do not track the solar system तो वो sun के साथ move नहीं कर पाएगी जिससे एक fixed position के करण हमें ऐसा angle ही चाहिए होगा कि वो जादा से जादा heat को consume कर पाए solar rays की direction में होना चाहिए angle at which fix is more important तो जहाँ पर भी angle जो fixed होगा वो काफी important रहेगा कि solar rays तो यहाँ पर impact करने चाहिए absorber plate में तभी तो energy consume कर पाएगा now the winter application 5 यानि की latitude latitude plus 10 degree और plus 15 degree तक हम move कर सकते हैं या summer applications के लिए 5 minus 10 degree और 5 minus 15 degree तक हम collector tilt कर सकते हैं तो important angle काफी important रहेगा इस heat को consume करने के लिए now for spacing तो spacing की बारे में बात करते हैं तो generally spacing का meaning क्या होता है कि जो हमारा absorber plate है उससे जो हमारा first cover है उन दोनों के बीच में जो gap है उसे spacing बोला जाता है और जितना भी जादा spacing रखेंगे तो यहाँ पर जो sun rays सारे यहाँ पर impact करेंगे अंदर जाएंगे वो काफी अगर spacing जादा होगा तो वो इकटा नहीं रहेंगे इस तरह से कुछ अलग अलग पड़ जाएंगे तो हमारा heat loss काफी होगा और जो उसके जो heat उसमें जो heat होगी वो जादा तरह हम उसको consumption नहीं कर पाएंगे तो heat loss varies with spacing and maximum two covers हमने बात की थी कि two covers maximum अच्छे रहेंगे efficiency अच्छी आएगे now the spacing in the range of 4 to 8 cm तो जादे से जादा spacing होगा वो 4 से 8 cm तक होना चाहिए now the fluid temperature inlet temperature increases the operating temperature increases जो जितना भी fluid का temperature हमें जादा मिलेगा उसके साथ ही जो operating temperature रगा जो water को हमें गरम करना heat देनी है उसे वो भी जादा होने लगेगा जिसके करण it leads to the increase in heat losses तो heat losses काफी बढ़ता जाएगा and decreases in efficiency तो heat loss काफी बढ़ने के कारण जो उसकी efficiency indirect ले आएगी वो काफी कम रहेगी तो यहाँ पर एक efficiency versus temperature का यहाँ पर एक graph allocate किया है 20, 40, 50 अगर जितना भी temperature कम होगा उसकी efficiency जादा रहेगी और यहाँ आप देख सकते हैं कि जितना भी temperature जादा होगा यहाँ पर 80 degree Celsius है तो यहाँ पर 20% तक ही efficiency आ रही है Now the cover transmissivity, cover transmissivity जितनी जादा होगी जो हमने glass cover 1 और 2 रखा है उसकी transmissivity जितनी जादा होगी उसके कारण जो हमें efficiency होगी वो काफी जादा मिलेगी Absorber plate तक जो heat पहुंचेगी जो heat trace पहुंचेगी वो काफी जादा होगे तो हमें indirectly efficiency बढ़ जाएगी हमारी system की Now the dust on the top of the cover तो हमने glass cover इसी दिये रखे है क्योंकि जो absorber plate है उसपर कोई dust ना लग सकेए But जो हमारे उपर glass का cover है उसपर तो dust लगने ही वाली है So the dust accumulated on the top of the cover The reducing transmitted flux तो उपर जो dust लग जाएगी जिसके कारण जो heat trace आ रहे हमारे absorber plate तक वो काफी कम होते जाएगी Due to the dust and the required continuous cleaning continuous cleaning चाहिए लेकिन एसा पॉसिबल नहीं कि हर रोज हम clean कर सके But regularly in the month और weekly उसको clean करना परता है And जेखते है उसके बाद 8 जो है वो performance over a day The efficiency of a plate plate collector strongly depends on the instance of the time जो में solar rays मिल रहे है उसके time पर And the heat gain and the efficiency depends on the solar time जो इसका main क्या है कि अबर हम देखे कि हमें जो sunlight जो available होगी वो Generally 9 से 17 यानि कि 4 या 5 PM तक रहेगा 9 AM से 7 PM या 6 या 7 PM तक तो हमें उसका maximum use करना है तो सबसे पहले तो 9 से 11 तक उस time period में हमें थोड़ी सी efficiency मिलेगी यह efficiency versus time का graph है और 12 AM से 1 PM तक जो हमें efficiency मिलेगी वो peak पर होगी उसके बाद जो उसके बाद 13 यानि कि 3 बजे से 7 बजे या 6 बजे तक जो फिर से वो graph कम होता जाएगा हमें efficiency कम मिलने लगेगी तो हमें जो efficiency मिलेगी वो 12 बजे सबसे जादा मिलेगी नाव फोर a setting तो major problem with larger spacing is that a setting तो हम जो absorber plate और cover plate के बीच में जो distance रख रहे हैं उसके कारण setting के काफी सारे problem होते हैं क्योंकि जो सारे sun rays आ रहे है वो directly वो कभी उसके जो main उसका एक रास्ता है उसका way है उससे थोड़ा derived हो जाएगा उससे deflect हो जाएगा main उसका way कम हो जाएगा वो सारे जो rays है इस तरह से कभी diffuse radiation के मुकाबले वो आते रहेंगे Now the setting needs to correct है तो setting अच्छे से होना चाहिए इसका जो problem हो उसे solve करना ज़रूरी है जो spacing है वो generally 2-3 cm के बीच में हो जो काफी उसका अच्छा result आएगा efficiency हमें साधा मिलेगी And the setting is important in the early morning and late evening तो setting सबसे पहले तो सुबब के टाइम और साम के टाइम में बहुत ही ज़रूर है क्योंकि उस time ही जो solar rays है वो काफी कम आते है जमीन पर या flat plate collector पर तो इस time पर setting का बहुत ही importance रहेगा तो इस तरह से total 9 प्रकार के हमारे पास parameter से जैसे एक selective surface तो absorber plate हमें काफी absorptivity वाली select करनी है Number of covers तो हमें जो उपर हमें glass cover रखे वो 2 से maximum 2 होने चाहिए 1 या 2 Now the collector tilt तो sun जो जिस direction में हमें हमारे flat plate collector को रखना है जिससे काफी ज़्यादा efficiency मिलेगी Now for spacing जो 2 absorber plate and the first cover यानि कि glass cover के बीच में जो हमें gap रखना है वो 3 से 4 cm के बीच में रखना है उसके बाद fluid temperature तो जितना ज़्यादा temperature वाला fluid हम use करेंगे उतना ही heat loss भी बढ़ जाएगा Now cover transmissivity जो हमारे पर हमने glass cover का use किया है उसकी transmissivity काफी ज़्यादा होनी चाहिए जिसके कारण जो absorber plate है उस तक काफी ज़्यादा heat या solar rays पहुंच पाए Now the dust on the top of the cover तो हमने जो glass cover यूज किया है उस पर जो dust लग जाएगी उसके कारण भी हमारे heat flux होगा हो काफी अंदर जो जाने वाला हो काफी कम जाएगा जिसकी वज़ए से efficiency कम मिलेगी Now the performance over a day तो बारा बजे सबसे ज़्यादा हमें solar rays मिलेंगे 9 a.m. या 6 p.m. में हमें काफी कम मिलेंगे solar rays Now setting तो setting का problem कब रहेगा जब हमने spacing रखाए absorber plate और हमारा cover plate के बीच में हो काफी ज़्यादा होगा तब setting का problem रहेगा वहाँ पर जो solar rays है वो अपने main way से deflect करने लगेंगा जिसके कारण efficiency कम आने लगी तो यह सारे parameter से